तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हम ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट काम कैसे करता है उसको स्टार्ट करने से पहले ये देख लेते हैं कि ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट के फीचर्स क्या-क्या होते हैं। सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट फीचर option contract का ये होता है कि one party has the right and other has obligation. यहाँ पे दोनों पार्टीज़ का राइट एंड ऑब्लिगेशन नहीं होता, जो कि फ्यूचर में हो रहा था, फॉरवर्ड में हो रहा था और स्वैप में हो रहा था। ऑप्शंस की सबसे खास बात, पहला पॉइंट है which is one party has the right, another party has the obligation. इसका सीधा सीधा मतलब ये निकलता है कि जिस पार्टी के पास राइट है वो वाला पार्टी ये डिसाइड कर सकता है कि मैच्योरिटी वाले दिन यानी कि T is equal to M वाले दिन उस कॉन्ट्रैक्ट को ऑनर करना है कि नहीं, यानी कि एग्जीक्यूट करना है कि नहीं। अगर वो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर हुआ तो फिर बात की जाएगी फिजिकल सेटलमेंट की या कैश सेटलमेंट की। लेकिन अगर वो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर नहीं हुआ तो यहाँ पे कोई धोखा नहीं हो सकता, यानी कि ये तो option contract का इनहेरेंट पार्ट है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट ऑनर नहीं करना है तो मत करो। तो option contract में जिस पार्टी के पास राइट होता है वो ये ऑप्शन एंजॉय करता है कि मैच्योरिटी वाले दिन या फिर बीच में कभी भी वो चाहे अपना प्रॉफिट बुक कर सकता है और मुनाफा कमा सकता है। और मैच्योरिटी वाले दिन अगर उसको लग रहा है कि यार ये कॉन्ट्रैक्ट ऑनर करने लायक नहीं है, यानी कि उसको ऑनर करने से लॉस हो जाएगा, तो वो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर ही नहीं करेगा और सामने वाला पार्टी यानी कि जिसके पास ऑब्लिगेशन है वो उसे कुछ भी नहीं बोल पाएगा। ठीक है। दूसरा है T is equal to zero में premium is paid by option buyer to option seller. तो दो तरह के पार्टीज हो गए, एक हो गया ऑप्शन बायर, एक हो गया ऑप्शन सेलर। ऑप्शन बायर मतलब जिसने ऑप्शन को खरीद के रखा हुआ है, यानी कि जिसके पास राइट है। कुल मिला के ऑप्शन बायर वो होता है जिसके पास राइट रहता है और कुल मिला के ऑप्शन सेलर वो होता है जिसके पास ऑब्लिगेशन रहता है। सिंस आप एक राइट एंजॉय करने जा रहे हो, आप एक फैसिलिटी एंजॉय करने जा रहे हो, तो उसका कुछ पैसा लगेगा, वो पैसा ऑप्शन बायर दे देगा ऑप्शन सेलर को। लेकिन ये डायरेक्टली देगा नहीं, ये डायरेक्टली नहीं देगा, क्योंकि option contract स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं। तो यहाँ पे तीन पार्टीज़ रहती हैं, एक होता है ऑप्शन बायर, एक होता है स्टॉक एक्सचेंज और एक होता है ऑप्शन सेलर। तो इसका मतलब ये निकलेगा कि जो ऑप्शन बायर है वो स्टॉक एक्सचेंज, शॉर्ट में एस ई लिख रहा हूँ, तो वो स्टॉक एक्सचेंज को प्रीमियम पे कर देगा और ये स्टॉक एक्सचेंज का काम है कि ये पैसा ऑप्शन सेलर के पास पहुँचा दिया जाए। तो स्टॉक एक्सचेंज एक तरीके का इंटरमीडिएरी का काम करेगा, ऑप्शन बायर से प्रीमियम अमाउंट ले लेगा और ऑप्शन सेलर को प्रीमियम अमाउंट दे देगा। लेकिन कुल मिला के हम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं कि ऑप्शन बायर ने प्रीमियम पे कर दिया ऑप्शन सेलर को।
ठीक है। T is equal to maturity में क्या होगा? इट डिपेंड्स कि ऑप्शन एक्सरसाइज होगा या लैप्स होगा। ऑप्शन एक्सरसाइज करने का मतलब कॉन्ट्रैक्ट ऑनर करना होता है। तो अगर एक्सरसाइज होगा तो फिजिकल सेटलमेंट करना है या कैश सेटलमेंट करना है। और अगर कॉन्ट्रैक्ट को ऑनर ही नहीं करना, यानी कि जिस पार्टी के पास राइट है, यानी कि ऑप्शन बायर तो अगर कॉन्ट्रैक्ट ऑनर ही नहीं करना, उसको अपना लॉस दिख रहा है तो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर ही नहीं करेगा, तब हम कहेंगे option has been lapsed. Fourth is margin is deposited. तो एक मार्जिन अकाउंट ओपन होता है स्टॉक एक्सचेंज के पास, ऑप्शन बायर का भी और ऑप्शन सेलर का भी, और दोनों कुछ कुछ पैसा जमा करा देते हैं मार्जिन अकाउंट में। इसका मतलब ये निकल रहा है कि ऑप्शन बायर दो पैसा देगा, एक पैसा प्रीमियम अमाउंट देगा जो स्टॉक एक्सचेंज ऑप्शन सेलर तक पहुंचा देगा, और दूसरा पैसा मार्जिन मनी देगा, यानी कि सिक्योरिटी मनी देगा। ये मार्जिन अकाउंट में जब पैसा जमा हो जाता है तो डेली बेसिस में नोशनल प्रॉफिट और नोशनल लॉस कैलकुलेट होता है। जिस पार्टी का नोशनल लॉस रहता है उसके मार्जिन अकाउंट से स्टॉक एक्सचेंज पैसा निकाल लेता है, और जिस पार्टी को नोशनल प्रॉफिट होता है उस पार्टी के अकाउंट में, यानी कि मार्जिन अकाउंट में पैसा जमा करा देता है स्टॉक एक्सचेंज। इसी चीज़ को बोला जाता है रीप्राइसिंग या मार्क टू मार्केट is done. ऐसा इसलिए हो पाता है क्योंकि जो Option Contract है वो एक derivative कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कि उसका कुछ अंडरलाइंग एसेट है जिससे वो बना है। तो अंडरलाइंग एसेट की जो वैल्यू होती है वो T is equal to zero से लेकर के टी is equal to maturity के बीच में फ्लक्चुएट हो सकती है। वैसा ही ऑप्शंस में भी होता है कि ऑप्शन की जो प्राइस रहती है वो भी टी is equal to zero से लेकर के टी मैच्योरिटी के बीच में फ्लक्चुएट हो सकती है, यानी कि रीप्राइस होती रहती है। सिंस डेली बेसिस में रीप्राइसिंग हो रही है तो डेली बेसिस में मार्जिन अकाउंट में कुछ पैसा जमा होगा या कटेगा। ट्रेडेड ऑन स्टॉक एक्सचेंज, तो Option Contract स्टॉक मार्केट में ट्रेड होते हैं। रेगुलेटेड, सिंस स्टॉक एक्सचेंज बीच में आ गया तो बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं। स्टैंडर्डाइज्ड, स्टैंडर्डाइज्ड का मतलब होता है कि यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट है पूरा तैयार करेगी स्टॉक एक्सचेंज, पूरी मेहनत स्टॉक एक्सचेंज करेगी। आपको सिर्फ ये डिसाइड करना है कि आपको ऑप्शन बायर बनना है या ऑप्शन सेलर बनना है। आप उस कॉन्ट्रैक्ट में साइन तो करोगे, लेकिन आप कौन सी पोजीशन लोगे, यानी कि आप ऑप्शन बायर बनना चाहते हो या ऑप्शन सेलर, सिर्फ इसी का डिसीजन मेकिंग आपको करना है। इसके अलावा अंडरलाइंग एसेट कौन सा रहेगा, अंडरलाइंग एसेट पे कितना लॉट साइज यानी कि कितने नंबर ऑफ अंडरलाइंग एसेट रहेंगे, ये सारी बातें स्टॉक एक्सचेंज डिसाइड करता है। आपका काम सिर्फ साइन करने का रह जाता है कि आपको कॉन्ट्रैक्ट करना है या नहीं करना, और अगर करना है तो ऑप्शन बायर बनना है या ऑप्शन सेलर बनना है।
नो क्रेडिट रिस्क, तो वर्चुअली कोई क्रेडिट रिस्क नहीं होता ऑप्शंस CONTRACT में, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंज बीच में आ जाता है तो बहुत सारे रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं। दूसरी बात, स्टॉक एक्सचेंज मार्जिन मनी आपसे डिपॉजिट करवाता है, यानी कि कुछ सिक्योरिटी मनी आपसे डिपॉजिट करवाता है, तभी आप CONTRACT कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो क्रेडिट रिस्क है, यानी कि एक पार्टी दूसरे पार्टी को धोखा दे दे, ऐसा बहुत ही मिनिमल यानी कि वर्चुअल चांस होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ऑप्शन दो तरीके के होते हैं, एक होता है कॉल ऑप्शन और एक होता है पुट ऑप्शन। सबसे पहले कॉल ऑप्शन डिस्कस करते हैं। कॉल ऑप्शन में तीन पार्टीज होंगे, एक होगा कॉल ऑप्शन बायर या कॉल ऑप्शन होल्डर। तो ऑप्शन बायर को ऑप्शन होल्डर भी कहा जाता है। तो यहाँ पे अगर मैंने कहा कॉल ऑप्शन बायर तो उसका मतलब होगा कॉल ऑप्शन होल्डर। दूसरा होता है स्टॉक एक्सचेंज और तीसरा होता है कॉल ऑप्शन सेलर और call option writer. Call option seller को कॉल ऑप्शन राइटर भी कहते हैं। तो दो पार्टी जो मेन है वो है ऑप्शन बायर, ऑप्शन सेलर। यहाँ पे कॉल ऑप्शन किया गया है, मैं वो बताने जा रहा हूँ क्या होता है। तो कॉल ऑप्शन बायर है, कॉल ऑप्शन सेलर है, बीच में स्टॉक एक्सचेंज है। जैसा हमने फ्यूचर्स CONTRACT में देखा था, यानी कि वन ऑफ द पार्टीज एक अलग CONTRACT करेगा और दूसरा पार्टी भी एक दूसरा CONTRACT करेगा स्टॉक एक्सचेंज के साथ। ऑप्शन में भी वैसे ही होगा कि ऑप्शन बायर एक अलग CONTRACT करेगा स्टॉक एक्सचेंज के साथ और ऑप्शन सेलर भी एक अलग CONTRACT करेगा स्टॉक एक्सचेंज के साथ। इसका नाम दिया है CONTRACT नंबर वन, इसका नाम दिया है CONTRACT नंबर टू। यानी कि ऑप्शन बायर और ऑप्शन सेलर का डायरेक्ट कोई इंटरेक्शन नहीं होगा, जो भी इंटरेक्शन को करना है आपस में वो स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होगा। ठीक है, जो कॉल ऑप्शन बायर है उसके मन में ये चल रहा है कि येलो शेयर्स, मान के चलो येलो शेयर्स आपका अंडरलाइंग एसेट है, तो येलो शेयर्स की जो मार्केट प्राइस है वो तीन महीने बाद सौ रुपये से बढ़ जाएगी। तो सौ रुपये उसके मन में चल रहा था प्राइस कि सौ रुपये से उस येलो शेयर्स की प्राइस बढ़ जाएगी, तो उसने ऑप्शन बाय किया। और इसका अपोजिट ऑप्शन सेलर सोच रहा था कि वही येलो शेयर्स की जो प्राइस है वो मार्केट में तीन महीने बाद गिर जाएगी, ये देखिए गिर जाएगी। तो ऑप्शन सेलर अपने मन में अलग तरीके का थॉट प्रोसेस लेके चल रहा था और ऑप्शन बायर भी अपने मन में एक अलग तरीके का थॉट प्रोसेस लेके चल रहा था। इन दोनों अपोजिट चीज़ें सोच रहे थे regarding the same underlying asset, तो एक CONTRACT हो पाया।
ये CONTRACT है derivative CONTRACT जिसका मैच्योरिटी पीरियड है थ्री मंथ्स। यहाँ पे जो सौ रुपये की वो लोग बात कर रहे हैं उसे कहा जाता है एक्सरसाइज प्राइस। तो ऑप्शंस के एरिया में जो सौ रुपये के पीछे इन लोगों ने CONTRACT किया उसे कहा जाता है एक्सरसाइज प्राइस। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि ऑप्शंस का मेन पार्ट ये होता है कि एक पार्टी के पास राइट होता है, दूसरे पार्टी का ऑब्लिगेशन होता है। अब जिस पार्टी के पास राइट है यानी कि उसके पास ऑप्शन है कि वो या तो ऑप्शन को लैप्स करे या ऑप्शन एक्सरसाइज करे। केस नंबर वन देखते हैं कि T is equal to maturity यानी कि तीन महीने बाद उस शेयर की प्राइस यानी कि येलो शेयर की प्राइस वन फिफ्टी हो गई। तो हुआ क्या? हुआ ये कि T is equal to zero में ऑप्शन बायर सोच रहा है कि उस येलो शेयर की प्राइस सौ रुपये से ऊपर चली जाए तीन महीने बाद। तो तीन महीने बाद जब मार्केट गए तो देखे कि येलो शेयर की प्राइस वन फिफ्टी हो चुकी है, यानी कि ऑप्शन बायर जीत चुका है, यानी कि ऑप्शन बायर प्रॉफिट कमा सकता है। प्रॉफिट कैसे कमाएगा? तो प्रॉफिट कुछ इस तरीके से कमाएगा कि वो CONTRACT ऑनर करेगा। CONTRACT ऑनर करेगा का क्या मतलब है? CONTRACT ऑनर करने का ये मतलब है कि ऑप्शन बायर यानी कि कॉल ऑप्शन बायर ने CONTRACT टू बाय किया हुआ है। ठीक है, कॉल ऑप्शन बायर ने CONTRACT टू बाय किया हुआ है the yellow share at a future date, और कॉल ऑप्शन सेलर ने CONTRACT किया हुआ है contract to sell underlying asset यानी कि yellow share at a future date. Since उसने CONTRACT टू बाय किया हुआ है कि तीन महीने बाद जो ऑप्शन बायर है, कॉल ऑप्शन बायर है, वो इस येलो शेयर को परचेज करेगा सौ रुपये में, तो वो क्या करेगा, ऑप्शन सेलर से सौ रुपये में येलो शेयर परचेज कर लेगा और ऑप्शन सेलर को ये शेयर खरीदना पड़ेगा डेढ़ सौ रुपये में, क्योंकि उसने क्या CONTRACT किया है, तो ऑप्शन सेलर ने CONTRACT किया है कि वो फ्यूचर डेट में सेल करेगा येलो शेयर्स, यानी कि उसने CONTRACT टू सेल किया है। तो सिंस दोनों के पास T is equal to zero से लेकर के टी is to maturity तक शेयर नहीं थे, यानी कि दोनों ने कोई भी अंडरलाइंग एसेट परचेज करके नहीं रखा हुआ था, मैच्योरिटी वाले दिन ऑप्शन सेलर जाएगा मार्केट में, sharemarket में, डेढ़ सौ रुपये में शेयर परचेज करेगा और ला के ऑप्शन बायर को दे देगा। ऑप्शन बायर को यहाँ पे मैंने ओ बी लिखा है और ऑप्शन सेलर का मतलब ओ एस होता है। तो मार्केट वैल्यू डेढ़ सौ रुपये की येलो शेयर पकड़ा देगा ऑप्शन बायर को ऑप्शन सेलर, और ऑप्शन बायर उसे सौ रुपये दे देगा क्योंकि CONTRACT किया हुआ था सौ रुपये में। अब ऑप्शन बायर के पास वो येलो शेयर आ चुका है। अब ऑप्शन बायर येलो शेयर लेके मार्केट में कोई इन्वेस्टर को ढूंढेगा और उसको डेढ़ सौ रुपये में बेच देगा येलो शेयर और उसको डेढ़ सौ रुपये मिल जाएंगे।
यानी कि टी is to maturity में ऑप्शन बायर ने सौ रुपये में कोई चीज़ खरीदी और डेढ़ सौ में उसको बेच दी, तो सौ रुपये उसके घर से गए, डेढ़ सौ रुपये उसके घर में आ गए, जिसे हम कहते हैं फिजिकल सेटलमेंट। अगर ये लोग कैश सेटलमेंट करते, यानी कि लॉस वाला पार्टी प्रॉफिट वाले पार्टी को डिफरेंस अमाउंट पे कर देता, तो यहाँ पे हमारा लॉस वाला पार्टी ऑप्शन सेलर, क्योंकि ऑप्शन सेलर को लॉस हो गया और ऑप्शन बायर को प्रॉफिट हो गया। कितने का प्रॉफिट हो गया? तो डिफरेंस अमाउंट का हो गया। डिफरेंस कितना है? तो डिफरेंस है 150 माइनस हंड्रेड, यानी कि पचास रुपये। तो पचास रुपये ऑप्शन सेलर, मतलब जिसको लॉस हुआ है, वो पे कर देगा प्रॉफिट वाले आदमी को, यानी कि ऑप्शन बायर को। ये तब हो पाएगा जब दोनों ने आपस में डिसाइड किया कि ये शेयर परचेज़ करना फिर मार्केट में बेचने का झंझट नहीं पालते। ऑप्शन सेलर को मान जाना चाहिए कि उसको पचास रुपये का लॉस हो गया और ऑप्शन बायर को उसको पचास रुपये सीधा सीधा दे देना चाहिए। ये होगा कैश सेटलमेंट। ठीक है, तो इतनी कहानी सुन के तो हमको समझ में आ गया कॉल ऑप्शन में क्या होता है। एक कॉल ऑप्शन बायर होता है जिसने contract to buy the underlying asset at a future date किया होता है, और एक कॉल ऑप्शन सेलर होता है जिसने contract to sell the underlying asset at a future date किया होता है। दोनों को नहीं पता कि अंडरलाइंग एसेट यानी कि येलो शेयर की प्राइस क्या हो जाएगी फ्यूचर में, इसलिए उन लोगों ने आज कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और स्टॉक एक्सचेंज बीच में आके रेगुलेशन वगैरह लगा दिया। ठीक है, इतना तो नॉलेज थोड़ा थोड़ा आपको फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जैसा लग रहा होगा। ठीक है, और क्या अच्छा फीचर है ऑप्शन का वो देख लेते हैं कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि T is equal to zero में प्रीमियम पे करता है ऑप्शन बायर ऑप्शन सेलर को थ्रू स्टॉक एक्सचेंज। यहाँ पे मान के चलो कि ऑप्शन बायर ने दस रुपये प्रीमियम पे किया स्टॉक एक्सचेंज को और स्टॉक एक्सचेंज ने दस रुपये पहुँचा दिए ऑप्शन सेलर के पास, यानी कि T is equal to zero में ऑप्शन बायर के जेब से दस रुपये गए प्रीमियम के रूप में और ऑप्शन सेलर को दस रुपये जेब में आ गए। ठीक है, तो इसी के साथ हमारे कुछ टर्मिनोलॉजीज option contract के आ जाते हैं कि जो आप अभी प्रॉफिट और लॉस की बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले, which is this fifty rupees, कि एक पार्टी को लॉस हो गया फिफ्टी रुपीज़ और दूसरे पार्टी को प्रॉफिट हो गया, यानी कि ऑप्शन बायर को प्रॉफिट हो गया फिफ्टी रुपीज़, वो इनएक्यूरेट है। वो इनएक्यूरेट इसलिए है क्योंकि आप सिर्फ मैच्योरिटी की बात कर रहे हो, आपको तो पूरे कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की बात करनी चाहिए। यानी कि आपको ये बताना चाहिए कि सबसे पहले क्या हुआ। तो सबसे पहले अगर मैं option buyer point of view से बात करूं तो सबसे पहले टी ज़ीरो टू ज़ीरो में ऑप्शन बायर की जेब से दस रुपये गए, फिर टी ज़ीरो टू मैच्योरिटी में ऑप्शन बायर के जेब से सौ रुपये गए।
अगर फिजिकल सेटलमेंट की बात कर रहा हूँ तो ऑप्शन बायर के जेब से सौ रुपये गए और ऑप्शन बायर की जेब में डेढ़ सौ रुपये आए। तो कुल मिला के ये हुआ कि दस रुपये मेरे जेब से गए, अगर मैं ऑप्शन बायर हूँ तो दस रुपये मेरे जेब से टी टू ज़ीरो में गए, सौ रुपये टी टू मैच्योरिटी में गए और डेढ़ सौ रुपये यानी कि वन फिफ्टी रुपीज़ मैच्योरिटी के समय मेरे को मिले। तो नेट मेरे जेब में कितना आया? तो नेट कैश फ्लो मेरे लिए होगा वन फिफ्टी माइनस सौ माइनस दस यानी कि चालीस रुपये। और एक्यूरेटली बोलूँ तो चालीस रुपये ही मेरा प्रॉफिट कहलाना चाहिए। तो प्रॉफिट बेसिकली आपका होगा फोर्टी रुपीज़, ना कि फिफ्टी रुपीज़। तो इस फिफ्टी रुपीज़ को क्या बोले? तो इस फिफ्टी रुपीज़ को बोलते हैं पे ऑफ। तो जो हम केस डिस्कस कर रहे हैं, केस नंबर वन, जिसमें ऑप्शन एक्सरसाइज हुआ है यानी कि कॉन्ट्रैक्ट ऑनर हुआ है, उस केस में पे ऑफ है fifty rupees positive. Positive pay off मतलब आपको कैश इनफ्लो हुआ है। किसको कैश इनफ्लो हुआ है? तो ऑप्शन बायर को कैश इनफ्लो हुआ है, क्योंकि मैच्योरिटी के समय अगर आप देखोगे तो डेढ़ सौ रुपये उसको आए और सौ रुपये गए, यानी कि पचास रुपये उसको आए, और कैश आउटफ्लो हुआ है ऑप्शन सेलर को, यानी कि सौ रुपये उसकी जेब में आए, डेढ़ सौ रुपये गए, यानी कि माइनस फिफ्टी, तो नेगेटिव पे ऑफ। तो नेगेटिव पे ऑफ यानी कि कैश आउटफ्लो और पॉजिटिव पे ऑफ यानी कि कैश इनफ्लो। तो पे ऑफ का मतलब समझ में आ गया होगा। पे ऑफ का मतलब कैश फ्लो से होता है। अगर पे ऑफ का आंसर पॉजिटिव है यानी कि कैश इनफ्लो की बात चल रही है और पे ऑफ का आंसर नेगेटिव है तो कैश आउटफ्लो की बात चल रही है। तो कुल मिला के मैच्योरिटी वाले दिन पचास रुपये ऑप्शन सेलर की जेब से गए, कैश आउटफ्लो हुआ तो माइनस फिफ्टी, और मैच्योरिटी वाले दिन ऑप्शन बायर की जेब में पचास रुपये आए यानी कि पॉजिटिव पे ऑफ यानी कि कैश इनफ्लो। लेकिन जब मैं प्रॉफिट और लॉस की बात करूंगा तो मैं इस बात का ध्यान दूंगा कि मुझे प्रीमियम को भी कंसिडर करना है। तो प्रीमियम को जब मैं कंसिडर करूंगा तो मैं पाऊंगा कि डेढ़ सौ रुपये मुझे मिले, सौ रुपये मेरे जेब से गए, दस रुपये पहले ही जा चुके हैं, चालीस रुपये मुझे प्रॉफिट हो गया, और जितना मुझे प्रॉफिट हुआ उतने का लॉस ऑप्शन सेलर को हो गया चालीस रुपये का, क्योंकि उसको सौ रुपये आज जेब में मैच्योरिटी वाले दिन दस रुपये पहले आ चुके हैं तो एक सौ दस उसको मिल चुके थे और डेढ़ सौ रुपये आज उसके जेब से चले गए, चालीस रुपये उसको लॉस हो गया। यहाँ पे एक बात का ध्यान देना है कि यहाँ पर आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी यानी कि present value future value concept नहीं लगाना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो डेढ़ सौ रुपये सौ रुपये मैच्योरिटी वाले दिन खड़े हैं और प्रीमियम दस रुपये टी टू ज़ीरो में खड़ा है, यानी कि दोनों के बीच में तीन महीने का गैप है। दस रुपये तो आज चले गए टी टू ज़ीरो में और बाद के डेटा बाद के हैं, यानी कि डेढ़ सौ रुपये सौ रुपये।
तो सिर्फ दोनों अलग अलग टाइमलाइन में खड़े हैं तो मैं इसको प्लस माइनस कैसे कर पा रहा हूँ? तो मैं प्लस माइनस तभी कर पा रहा हूँ जब मैं यहाँ पे टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर करके चलूँगा, इनके present value future value concept नहीं लगाऊंगा, तो आपको भी नहीं लगाना है। तो ये पूरा का पूरा था केस वन, जहाँ पे कॉल ऑप्शन बायर को अपना फ़ायदा दिख रहा था और उसने CONTRACT को ऑनर कर लिया, यानी कि ऑप्शन एक्सरसाइज कर लिया। दूसरा केस हो सकता है जहाँ पे ऑप्शन लैप्स हो जाए, यानी कि ऑप्शन बायर को लगे तो उसको तो कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है। जब ऑप्शन बायर को फ़ायदा नहीं होता तो ऑप्शन सेलर को फ़ायदा होता है। आइए देखते हैं कैसे होता है। कि मान के चलो T is equal to three month, यानी कि मैच्योरिटी वाले दिन जो येलो शेयर की प्राइस है वो नाइन्टी रुपीज़ हो गई, यानी कि सौ रुपये से नीचे हो गई। तो जैसा ऑप्शन सेलर सोच रहा था कि सौ रुपये से नीचे चली जाएगी, वैसे हो गया, नाइन्टी रुपीज़ हो गया। तो जब नाइन्टी रुपीज़ हो जाएगा तो कॉल ऑप्शन बायर क्या करेगा? तो वो CONTRACT ऑनर ही नहीं करेगा, क्योंकि CONTRACT अगर उसने ऑनर कर दिया गलती से भी तो उसको लॉस हो जाएगा, तो ऐसी गलती नहीं करेगा, मतलब CONTRACT नॉट ऑनर्ड। जब CONTRACT ऑनर नहीं होगा तब पे ऑफ और प्रॉफिट या लॉस की स्थिति क्या होगी? तो सिंस CONTRACT ऑनर ही नहीं हुआ, मैच्योरिटी वाले दिन कोई भी पैसों का लेन देन नहीं होगा, क्योंकि केस वन में मैच्योरिटी वाले दिन पैसों का लेन देन हो रहा था तो वहाँ पे कैलकुलेशन ऑफ पे ऑफ हो पाया, लेकिन सिंस यहाँ पे कोई पे ऑफ नहीं है मैच्योरिटी वाले दिन, तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि ऑप्शन बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से और ऑप्शन सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैच्योरिटी वाले दिन पे ऑफ ज़ीरो रहेगा, यानी कि no cash flow. Pay off का मतलब मैंने आपको सिंपल तरीके से समझाया कि पे ऑफ का मतलब कैश फ्लो से होता है, और पॉजिटिव दिया है तो कैश इनफ्लो मानना है, नेगेटिव दिया है तो कैश आउटफ्लो मानना है, लेकिन पे ऑफ का कुल मिला के मतलब होता है कैश फ्लो। तो अगर आप मैच्योरिटी वाले दिन कैश फ्लो नहीं करोगे तो ज़ीरो रहेगा पे ऑफ, तो दोनों का पे ऑफ तो ज़ीरो है। लेकिन क्या लॉस और प्रॉफिट नहीं रहेगा? जी नहीं, ऐसा नहीं होगा, लॉस और प्रॉफिट रहेगा। किसको लॉस होगा, किसको प्रॉफिट होगा? लॉस होगा ऑप्शन बायर को, क्योंकि उसने दस रुपये ऑलरेडी दे दिए थे टी is equal to zero में, तो जितना उसने प्रीमियम पे किया उतने का लॉस हो जाएगा ऑप्शन बायर को, और जितने का लॉस हुआ ऑप्शन बायर को उतने का प्रॉफिट हो जाएगा ऑप्शन सेलर को, यानी कि दस रुपये। तो दोनों केस मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया, जहाँ पे CONTRACT अगर ऑनर हुआ तो पे ऑफ बायर का कितना निकलेगा, सेलर का कितना निकलेगा, और मान के चलो CONTRACT ऑनर नहीं हुआ तो बायर का कितना पे ऑफ या लॉस रहेगा और सेलर का कितना पे ऑफ या प्रॉफिट रहेगा। इस तरीके से आपका काम करता है कॉल ऑप्शन, जहाँ पे जिसने ऑप्शन बाय किया है वो कौन सा CONTRACT कर रहा है, वो कर रहा है CONTRACT टू बाय, और जो ऑप्शन सेल किया है उसने किया CONTRACT टू सेल। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे आपका अंडरलाइंग एसेट है शेयर्स, येलो शेयर्स, और derivative बना है रेड कॉन्ट्रैक्ट यानी ये कॉल ऑप्शन। जैसा मैं समझा रहा था, यहाँ पे आप राइट टू बाय रहता है बायर के पास येलो शेयर्स का आफ्टर थ्री मंथ्स, यानी कि जो कॉल ऑप्शन बायर होता है उसने कॉन्ट्रैक्ट टू बाय किया होता है और कॉल ऑप्शन सेलर ने कॉन्ट्रैक्ट टू सेल किया होता है। यानी कि जो कॉल ऑप्शन बाय किया उसको बोलते हैं लॉन्ग पोजीशन लिया है उसने, और जिसने कॉन्ट्रैक्ट टू सेल किया यानी कि शॉर्ट पोजीशन लिया है, यानी कि कॉल ऑप्शन सेलर। इसे सी प्लस कहा जाता है, इसे सी माइनस कहा जाता है। तो सी प्लस और सी माइनस फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट के एफ प्लस और एफ माइनस जैसा ही है, यानी कि अगर आप अपने अंडरलाइंग एसेट की इन्वेंट्री बढ़ा रहे हो, यानी कि आपके पास ऑलरेडी अंडरलाइंग एसेट है या नहीं है, लेकिन फ्यूचर डेट में आप अंडरलाइंग एसेट और ख़रीदोगे यानी कि कॉन्ट्रैक्ट टू बाय करोगे तो उसे हम कहेंगे सी प्लस। अगर फ्यूचर डेट में आप अंडरलाइंग एसेट बेचने की बात करोगे, यानी कि जो आपके पास स्टॉक अगर है तो उसमें से कुछ बेच दोगे या फिर आपके पास नहीं है तो उस दिन खरीद के बेच दोगे तो वो रहेगा आपका सी माइनस। अब याद करने के लिए एक शॉर्टकट है सी प्लस का कि ऊपर गया तो पे ऑफ आएगा, नीचे गया तो लैप्स। ऊपर गया तो अंडरलाइंग एसेट का प्राइस अगर ऊपर गया यानी कि बढ़ा तो पे ऑफ आएगा। पे ऑफ आएगा मतलब, मतलब ये कि ऑप्शन बायर को प्रॉफिट हो जाएगा और उसे पे ऑफ आएगा। पे ऑफ यहाँ पे कितना था, पचास रुपये। तो सिंस वो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर तभी करेगा जब उसको प्रॉफिट हो रहा हो, यानी कि उसे प्रॉफिट भी होगा और पॉजिटिव पे ऑफ भी मिलेगा। और नीचे गया तो लैप्स, नीचे गया तो लैप्स मतलब कि वो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर नहीं करेगा और वो ऑप्शन को लैप्स कर देगा। तो ऊपर गया तो पे ऑफ आएगा, यानी कि पचास रुपये आएगा, और नीचे गया तो लैप्स, ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। कॉल ऑप्शन सेलर क्या सोच रहा है? कॉल ऑप्शन सेलर ये सोच रहा है कि ऊपर गया तो पे ऑफ जाएगा, क्योंकि अगर ऊपर गया यानी कि अंडरलाइंग एसेट की प्राइस ऊपर गई तो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर हो जाएगा, उसके पास कोई चॉइस नहीं है क्योंकि उसके पास कोई राइट नहीं है, उसके पास सिर्फ ऑब्लिगेशन है। तो अगर कॉन्ट्रैक्ट ऑनर हो गया तो उसको ज़बरदस्ती पे ऑफ देना पड़ेगा मैच्योरिटी वाले दिन, तो उसके हाथ से पे ऑफ चला जाएगा, यानी कि पचास रुपये चले जाएंगे। तो ऊपर गया तो पे ऑफ जाएगा, नीचे गया तो लैप्स, नीचे गया शेयर का प्राइस नीचे गया तो कॉन्ट्रैक्ट ऑनर ही नहीं होगा, कॉन्ट्रैक्ट ऑनर नहीं होगा तो ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। तो ये कुछ शॉर्टकट तरीके हैं याद करने के कि सी प्लस में क्या होता है, सी माइनस में क्या होता है। अब डिस्कस करते हैं put option. Put option start करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि पुट ऑप्शन में एक्चुअली में पी प्लस यानी कि पुट ऑप्शन बायर क्या करता है, यानी कि क्या पोजीशन लेता है कॉन्ट्रैक्ट में, और पुट ऑप्शन सेलर क्या पोजीशन लेता है कॉन्ट्रैक्ट में। तो put option buyer long position लेता है यानी कि पी प्लस लेता है, और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट टू सेल कर रहा है।
Contract टू सेल मतलब जिसने ऑप्शन बाय किया है वो चाह रहा है कि मैं फ्यूचर डेट में अंडरलाइंग एसेट को बेच दूँ और बेच के पैसा कमाऊँ। सी प्लस क्या कर रहा था? सी प्लस यानी कि कॉल ऑप्शन बायर क्या कर रहा था? तो सी प्लस वाला ये सोच रहा था कि मैं शेयर को बाय करूँगा फ्यूचर डेट में और प्रॉफिट कमाऊँगा। लेकिन पुट ऑप्शन बायर क्या सोच रहा है? पुट ऑप्शन बायर ये सोच रहा है कि फ्यूचर डेट में मैं अंडरलाइंग एसेट बेचूँगा और प्रॉफिट कमाऊँगा। ठीक है, ओके। तो पुट ऑप्शन सेलर क्या सोच रहा है? तो पुट ऑप्शन सेलर सोच रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट टू बाय करूँगा, यानी कि फ्यूचर डेट में अंडरलाइंग एसेट बाय करूँगा और उससे प्रॉफिट कमाऊँगा। यहाँ पे ये शॉर्ट पोजीशन ले रहा है, यानी कि पी माइनस कर रहा है और इसने पी प्लस किया है। ठीक है, ऊपर गया तो लैप्स, नीचे गया तो पे ऑफ आएगा। ऊपर गया तो लैप्स मतलब, ऊपर गया तो लैप्स का मतलब ये है कि अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट टू सेल किया है, जब आप कॉन्ट्रैक्ट टू सेल करते हैं तो आप ये मान के चलते हैं कि फ्यूचर डेट में उस अंडरलाइंग एसेट की प्राइस कम हो जाएगी। मान के चलो सौ रुपये आपने एक्सरसाइज प्राइस डिसाइड की, तो आप सोच रहे हो कि येलो शेयर की प्राइस सौ रुपये से नीचे चली जाए, तो अगर फ्यूचर डेट में सौ रुपये से नीचे चली जाएगी तभी तो आपको फ़ायदा होगा। क्यों फ़ायदा होगा? क्योंकि ऊँचे दाम में बेच चुके हो, कॉन्ट्रैक्ट टू सेल कर चुके हो, नीचे दाम में खरीद लोगे तो प्रॉफिट हो जाएगा। तो पुट ऑप्शन बायर की ये मेंटालिटी होती है कि मैं नीचे दाम में उस अंडरलाइंग एसेट को परचेस करूँगा और ऊँचे दाम में, महँगे दाम में उस चीज़ को सेल कर दूँगा और सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूँ, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट टू सेल कर लेता हूँ। बट पुट ऑप्शन सेलर क्या सोच रहा है? पुट ऑप्शन सेलर ये सोच रहा है कि मैं कॉन्ट्रैक्ट टू बाय कर लेता हूँ, यानी कि उस अंडरलाइंग एसेट की प्राइस फ्यूचर डेट में बढ़ जाएगी। मान के चलो सौ रुपये एक्सरसाइज प्राइस है तो सौ रुपये से बढ़ जाएगी, तो कॉन्ट्रैक्ट टू बाय कर लेता हूँ, यानी कि अगर उसकी प्राइस फ्यूचर डेट में बढ़ गई तो ऊँचे दाम में बेच दूँगा, नीचे दाम का कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूँ, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट टू बाय कर लेता हूँ। तो पुट ऑप्शन बायर और पुट ऑप्शन सेलर इस तरीके से सोचते हैं। अब ऊपर गया तो लैप्स, ऊपर गया तो लैप्स का मतलब ये है कि अगर शेयर की प्राइस ऊपर चली गई, यानी कि अंडरलाइंग एसेट की प्राइस ऊपर चली गई, तो पुट ऑप्शन बायर को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि वो तो ये सोच के बैठा था कि अंडरलाइंग एसेट की प्राइस नीचे चली जाए, लेकिन वो तो ऊपर चली गई, तो उसको कुछ फ़ायदा नहीं है, तो वो मैच्योरिटी वाले दिन ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करेगा, यानी कि लैप्स कर देगा, यानी कि ऑनर नहीं करेगा। और अगर नीचे गया तो पे ऑफ आएगा, तो उसको पे ऑफ किस तरीके से आएगा हम देखेंगे, लेकिन अभी के लिए समझ लो कि अगर नीचे गया तो उसको पे ऑफ आएगा। पुट ऑप्शन सेलर के साथ उल्टा चल रहा है, उल्टा मतलब ऊपर गया तो लैप्स, ये तो ठीक है सेम है, लेकिन नीचे गया तो पे ऑफ जाएगा, क्योंकि अगर नीचे गया यानी कि अंडरलाइंग एसेट का प्राइस नीचे चला गया तो पुट ऑप्शन बायर जीत जाएगा, और वो जीत गया तो वो ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेगा, ऑप्शन एक्सरसाइज किया तो उसको तो पे ऑफ मिल जाएगा, बट देगा कौन? तो मैं ही दूँगा, यानी कि पुट ऑप्शन सेलर ही देगा, तो उसके हाथ से पे ऑफ चला जाएगा और पे ऑफ पहुँच जाएगा पुट ऑप्शन बायर के पास।
तो चलिए डिस्कस करते हैं ये वाला डायग्राम पुट ऑप्शन का। कि यहाँ पे एक पुट ऑप्शन बायर है, एक पुट ऑप्शन सेलर है। पुट ऑप्शन बायर का मतलब क्या सीखे? तो पुट ऑप्शन बायर का मतलब सीखे कॉन्ट्रैक्ट टू सेल किया हुआ है, और पुट ऑप्शन सेलर का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट टू बाय किया हुआ है। मतलब ये सोच रहा है कि अंडरलाइंग एसेट की प्राइस फ्यूचर डेट में कम हो जाए और पुट ऑप्शन बायर, और पुट ऑप्शन सेलर सोच रहा है कि अंडरलाइंग एसेट की प्राइस फ्यूचर डेट में बढ़ जाए। कॉन्ट्रैक्ट कर लिए। तो यहाँ पे मैंने नाम दिया contract number three, contract number four. T is equal to zero में प्रीमियम दे देंगे put option buyer stock exchange को, मान के चलो छः रुपये। ये छः रुपये पहुँचा देगा stock exchange put option seller के पास। ये प्रीमियम वगैरह देना कितना है ये भी स्टॉक एक्सचेंज ही डिसाइड करती है। यहाँ पर आपका अंडरलाइंग एसेट येलो शेयर्स है, derivative Contract तीन महीने का हुआ है, एक्सरसाइज प्राइस सौ रुपये। मैच्योरिटी वाले दिन क्या हुआ, टी is equal to maturity यानी कि थ्री मंथ्स। मान के चलो केस वन डिस्कस करते हैं, जहाँ पे हम फ़ायदा सोचेंगे पुट ऑप्शन बायर का और शेयर की प्राइस गिरा देंगे। एग्जाम्पल के तौर पे शेयर की प्राइस गिरा देंगे। तो अगर शेयर की प्राइस गिर गई, नब्बे रुपये हो गई, तो पुट ऑप्शन बायर बहुत खुश हो जाएगा, क्योंकि वो जो अंदाज़ा लगा रहा था वो सच हो गया, सौ रुपये से नीचे चली गई अंडरलाइंग एसेट की प्राइस। तो ऑप्शन खुशी खुश एक्सरसाइज कर लेगा, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट ऑनर कर लेगा। कॉन्ट्रैक्ट ऑनर कर लेगा मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू सेल कर देगा, यानी कि contract to sell yellow share at a future date. तो मैच्योरिटी वाले दिन उसको शेयर बेचना है, तो अगर उसको शेयर बेचना है तो पहले शेयर परचेस करना पड़ेगा। तो पहले वो मार्केट चला जाएगा, sharemarket ऑप्शन बायर यानी कि ओ बी इन्वेस्टर ढूंढेगा, कोई भी इन्वेस्टर हो सकता है sharemarket में, उसे नब्बे रुपये का मार्केट वैल्यू का येलो शेयर ले लेगा और नब्बे रुपये दे देगा। तो मैच्योरिटी वाले दिन उसकी जेब से नब्बे रुपये गए तो उसको येलो शेयर आ गए। अब ये येलो शेयर का बेचने का कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी कर रखा था और ये येलो शेयर दे देगा ऑप्शन सेलर को और सौ रुपये ले लेगा। कुल मिला के क्या किया, नब्बे रुपये में कोई चीज़ ली, सौ रुपये में बेच दी, दस रुपये कमा लिए। तो ये हो गया फिजिकल सेटलमेंट। और कैश सेटलमेंट में लॉस वाला पार्टी यानी कि ऑप्शन सेलर ऑप्शन बायर को दस रुपये दे देगा, यानी कि डिफरेंस अमाउंट दे देगा। यहाँ पे अगर केस नंबर वन डिस्कस करें तो पे ऑफ कितना होगा, तो पे ऑफ होगा मैच्योरिटी वाले दिन दस रुपये, यानी कि सौ रुपये मेरे जेब में आए और नब्बे रुपये मेरे जेब से गए, दस रुपये पॉजिटिव पे ऑफ हो गया, यानी कि कैश इनफ्लो हो गया ऑप्शन बायर को। और जितने का कैश इनफ्लो हुआ उतने का कैश आउटफ्लो होगा ऑप्शन सेलर को। तो केस नंबर वन में इसके लिए नेगेटिव पे ऑफ होगा ऑप्शन सेलर के लिए।
ठीक है, मैच्योरिटी वाले दिन। लेकिन अगर प्रॉफिट की बात करेंगे तो प्रॉफिट कितना होगा? तो प्रॉफिट होगा hundred minus ninety minus six, क्योंकि छः रुपये प्रीमियम ऑलरेडी जेब से जा चुके हैं, चार रुपये प्रॉफिट कमा लिए, और जितना इसको प्रॉफिट हुआ उतने का लॉस हो जाएगा ऑप्शन सेलर को। तो प्रॉफिट और लॉस की अगर मैं बात करूँ तो सौ रुपये मेरे जेब में आए क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट टू सेल करके रखा था, नब्बे रुपये मेरे जेब से गए क्योंकि शेयर बेचना है तो पहले ख़रीदना पड़ा, तो सौ रुपये आए, नब्बे रुपये गए, और छः रुपये तो मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ टी is equal to zero में प्रीमियम के नाम का, तो नेट मेरे जेब में प्रॉफिट चार रुपये आएगा और उतने का लॉस हो जाएगा ऑप्शन सेलर को। अब फ़ायदा तो सोच लिया ऑप्शन बायर का, अब ऑप्शन सेलर का भी फ़ायदा सोचते हैं। मान के चलो जैसा ऑप्शन सेलर सोच रहा था वैसा हो गया, यानी कि येलो शेयर की प्राइस 130 हो गई तो उसको प्रॉफिट हो जाएगा। प्रॉफिट कैसे होगा चलिए देखते हैं। पहली बात तो ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बायर कॉन्ट्रैक्ट ऑनर नहीं करेगा। जब ऑप्शन लैप्स हो जाएगा तो कोई पे ऑफ नहीं होगा मैच्योरिटी वाले दिन, क्योंकि सिंस कॉन्ट्रैक्ट ऑनर ही नहीं हुआ तो कोई कैश फ्लो नहीं हुआ, कोई कैश फ्लो नहीं हुआ तो पे ऑफ नहीं हुआ, तो पे ऑफ हो जाएगा zero in case number two. Option buyer को लॉस कितना होगा? तो सिर्फ छः रुपये का लॉस हो गया जितना उसने प्रीमियम पे किया था, और ऑप्शन सेलर को कितना प्रॉफिट होगा जितना उसको प्रीमियम पहले मिल चुका है। तो इस तरीके से काम करता है पुट ऑप्शन। ऊपर गया तो लैप्स, तो सिंस केस नंबर टू में ऊपर गया एक सौ तीस रुपये हो गया तो लैप्स कर दिया उसने, और अगर नीचे गया तो पे ऑफ आएगा। नीचे गया यानी कि केस वन, तो केस वन में सिर्फ नीचे गया तो पे ऑफ उसको मिल गया दस रुपये। और अगर मैं पुट ऑप्शन सेलर की बात करूँ तो ऊपर गया तो लैप्स, तो केस नंबर टू में लैप्स हो चुका था, नीचे गया तो पे ऑफ जाएगा, तो सिर्फ नीचे गया यानी कि केस वन, केस वन में उसको नेगेटिव पे ऑफ हो गया यानी कि माइनस टेन। तो ये कुछ ट्रिक हैं याद करने के पी प्लस और पी माइनस के लिए। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट आ रहा है, which is the logic of plus and minus signs explained earlier is not applicable in put options. अभी तक जितना मैंने आपको पढ़ाया है, यानी कि मैंने फ्यूचर्स में आपको एफ प्लस एफ माइनस पढ़ाया है, और अभी मैंने कॉल ऑप्शंस में सी प्लस सी माइनस पढ़ाया है, और थोड़ी देर पहले ही पुट ऑप्शन में पी प्लस पी माइनस पढ़ाया है। एक बात का ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि अभी तक मैंने आपको क्या लॉजिक बताया है प्लस और माइनस का, ये लॉजिक बताया है कि अगर आप सी प्लस यानी कि एफ प्लस वगैरह करते हो, यानी कि आप अपने पास जो अंडरलाइंग एसेट है उसमें बढ़ोतरी कर रहे हो, यानी कि और खरीद के ला रहे हो और उसमें जमा कर रहे हो, और जब आप सी माइनस या एफ माइनस कर रहे हो तो उसमें आपके पास जो अंडरलाइंग एसेट है उसमें सब निकाल के कुछ बेचते जा रहे हो, मतलब सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, तो सब्ट्रैक्ट कर रहे हो मतलब माइनस कर रहे हो, तो वहाँ पे माइनस वर्ड यूज़ किया। लेकिन पी प्लस और पी माइनस में ये फंडा अप्लाई नहीं होता, क्योंकि पी प्लस वाला जो बंदा है वो कॉन्ट्रैक्ट टू सेल कर रहा है, यानी कि माल को बेचने की बात कर रहा है और वहाँ पे प्लस साइन यूज़ कर रहे हैं, और उससे उल्टा कर रहे हैं पी माइनस में कि पी माइनस की बात कर रहे हैं लेकिन अंडरलाइंग एसेट जोड़ने की बात कर रहे हैं। तो एक बात का ध्यान बस आपको इतना देना है कि पी प्लस और पी माइनस में जो प्लस और माइनस का फंडा है वो अप्लाई नहीं होगा, जो मैंने पहले एक्सप्लेन किया था, लेकिन बाकी हर जगह वो अप्लाई होगा। तो टू समराइज, ऑप्शन दो तरीके के होते हैं, एक होता है कॉल ऑप्शन, एक होता है पुट ऑप्शन। सी प्लस और सी माइनस कर सकते हो कॉल ऑप्शन में, पी प्लस और पी माइनस कर सकते हो पुट ऑप्शन में। सी प्लस मतलब contract to buy at a future date, C minus मतलब contract to sell the underlying asset at a future date. वैसे पी प्लस पी माइनस में भी है कि पी प्लस मतलब contract to sell the underlying asset at a future date और पी माइनस मतलब contract to buy the underlying asset at a future date. तो आप नोटिस करोगे तो सी प्लस और पी माइनस दोनों कॉन्ट्रैक्ट टू बाय कर रहे हैं और सी माइनस और P plus contract to sell कर रहे हैं। इसका मतलब ये निकला कि सी प्लस और पी माइनस वालों की थिंकिंग सेम होती है, यानी कि उनका थिंकिंग प्रोसेस सेम होता है। क्या प्रोसेस सेम होता है? ये थिंकिंग प्रोसेस सेम होता है कि अंडरलाइंग एसेट की प्राइस फ्यूचर में बढ़ने वाली है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई अंडरलाइंग एसेट है कि शेयर की प्राइस फ्यूचर में बढ़ने वाली है, तो आप या तो सी प्लस कर सकते हो या पी माइनस कर सकते हो, यानी कि कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हो या पुट ऑप्शन सेल कर सकते हो। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि किसी अंडरलाइंग एसेट की प्राइस फ्यूचर में गिरने वाली है, तो आप या तो सी माइनस कर दो या पी प्लस कर लो, यानी कि आप या तो कॉल ऑप्शन सेल कर दो या पुट ऑप्शन बाय कर लो। क्योंकि जब आप अंडरलाइंग एसेट बढ़ने का सोचते हैं तो आप सोचते हैं कॉन्ट्रैक्ट टू बाय कि नीचे दाम में परचेस कर लूँगा और ऊँचे दाम में बेच दूँगा। और जब आप अंडरलाइंग एसेट की प्राइस नीचे जाने का सोचते हो तो आप कॉन्ट्रैक्ट टू सेल सोचते हो, यानी कि ऊँचे दाम में बेच दूँगा, नीचे दाम में परचेस कर लूँगा। ओके, तो ये समरी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इतना कुछ पढ़ने के बाद कन्फ्यूजन होना नेचुरल है। बट अगर आपको ये समरी अच्छे से समझ में आ गई सी प्लस पी माइनस और सी माइनस पी प्लस की, तो आपके आगे की आने वाली जर्नी बहुत स्मूथ होने वाली है। ठीक है, तो इसी के साथ वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो हमारा टारगेट है 5000 सब्सक्राइबर्स का, यानी कि hash tag road to five K. तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए please subscribe to my channel and press the bell icon. Thank you so much.